हेलो बच्चों बच्चों आप सभी का Goyal Hindi Classes में स्वागत है। मैं आज आपको रहीमदास जी का एक दोहा पढ़ा रही हूँ। यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलो मैं शुरू करती हूँ। तरुवर फल नहीं खात है, सरवर पियहि न पानी, कह रहीम पर काज हित, संपत्ति संचय ही सुजान। तो सबसे पहले शब्दार्थ देख लेते हैं। तरुवर का मतलब होता है पेड़ और सरवर का मतलब होता है तालाब। पियहि मतलब पीता है, पर मतलब दूसरों के, काज का मतलब होता है काम और हित का मतलब होता है भलाई, संचय मतलब एकत्र करते हैं, सुजान मतलब विद्वान। तो बेटा पहले इस दोहे का मैं सरल अर्थ बताऊंगी, उसके बाद इसका मैं भावार्थ बताऊंगी। तो चलो देखते हैं। तरुवर फल नहीं खात है, पेड़ अपने फल खुद नहीं खाते हैं। सरवर पिए ही न पानी, सरवर मतलब तालाब, सर, सरोवर या तालाब अपना पानी खुद नहीं पीते हैं। कह रहीम पर काज हित, रहीमदास जी कह रहे हैं कि पर काज हित, पर मतलब दूसरों के, काज मतलब काम, हित मतलब भलाई, संपत्ति मतलब धन दौलत, संचय मतलब इकट्ठा करते हैं, सुजान मतलब विद्वान। रहीमदास जी कह रहे हैं कि विद्वान लोग दूसरों के हित के लिए संपत्ति इकट्ठा करते हैं। तो चलो अब इसका भावार्थ देख लेते हैं। रहीमदास जी कहते हैं कि जिस प्रकार पेड़ अपने फल स्वयं नहीं खाते और तालाब अपना पानी स्वयं नहीं पीता, ये दोनों दूसरों के ही काम आते हैं। उसी प्रकार सज्जन पुरुष भी धन का संचय अपने लिए नहीं करता, वे परोपकार के लिए संचय किए गए धन का प्रयोग करते हैं। सज्जन लोग अपना धन दूसरों की सहायता में लगाते हैं। तो बच्चों इसका संदेश क्या है इस दोहे का कि हमें परोपकारी बनना चाहिए। आशा करती हूँ आपको ये दोहा समझ में आ गया होगा। प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।